नमस्ते, स्वागत है आपका। मेरा नाम अखिलेश है। इस वक्त जहां मैं खड़ा हूं यह सिमरी गांव है। सिमरी गांव यूपी के मऊ ज़िले में आता है। इसी गांव से चलकर Kalpnath Rai ने अपनी अपने सफ़र की शुरुआत की थी। यहीं से Kalpnath Rai का सफ़र शुरू हुआ था। यूपी की सियासत का जिक्र हो और Kalpnath Rai का जिक्र नहीं हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। मेरे पीछे जो आप घर देख रहे हैं ये Kalpnath Rai का घर है। यहीं से चलकर Kalpnath Rai ने राजनीति में एक नया मुकाम हासिल किया। Kalpnath Rai इंदिरा गांधी सरकार में मंत्री रहे, राज्यसभा सांसद रहे, इसके अलावा चार बार लोकसभा के लिए भी चुने गए। आज हम Kalpnath Rai के गांव में आए हैं और यहाँ से जानने की कोशिश करेंगे Kalpnath Rai का राजनीतिक जीवन कैसा था, कैसे जब वो गांव आते थे तो लोगों से मिलते थे। तो आज इस वीडियो में Kalpnath Rai की बात होगी। हमारे साथ Kalpnath Rai के भाई रामाशंकर राय जी हैं। हम उनसे जानते हैं Kalpnath Rai के बारे में। आ, सर, हमें बताएं कि जैसे Kalpnath Rai जी जो थे उनका शुरुआती जीवन जो है यहीं गुजरा, कैसा था उनका शुरुआती जीवन?
जी बहुत ही अच्छा था और वो शुरू से ही बहुत मतलब बहादुर किस्म के आदमी थे और जो ठान लेते थे उसको करते थे।
जी। हम्म हम्म जी।
जी।
आ, यही यहीं से पढ़ाई लिखाई हुई उनकी?
नहीं, पढ़ाई प्राइमरी स्कूल की पढ़ाई उनकी गांव पर हुई।
जी।
इसके बाद जो है बापू इंटर कॉलेज में वो इंटर तक की पढ़ाई किए।
हाँ।
इसके बाद वहाँ से वो सिवली कॉलेज आजमगढ़ चले गए और आजमगढ़ में प्रेसिडेंट हुए।
जी।
प्रेसिडेंट के बाद फिर वो गोरखपुर यूनिवर्सिटी से उनकी राजनीतिक लाइफ वहाँ से विशेष रूप से उन्होंने शुरू किया। इस तरीके के थे कि गांव की राजनीति में वो नहीं पढ़ते थे, वो पूरा उनका लेवल ऊपर था और ऊपर के लोगों से उनका वो था।
जी। जी। हम्म।
इनको हेमवती नंदन पहले तो ये लोहिया जी के सानिध्य में थे, बाद में ये हेमवती नंदन बहुगुणा के सानिध्य में चौहत्तर में ये राज्यसभा मेंबर हुए।
जी जी। हाँ।
कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किया इन्होंने और चौहत्तर में राज्यसभा मेंबर हुए।
हम्म। हाँ, उसके बाद ये मंत्री भी बनाए गए थे।
जी जी, मंत्री भी बनाए गए।
हाँ, उसके बाद मंत्री बनाए गए।
फिर इन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा, चार बार ये चुनाव जीते और उन्नीस सौ नवासी में इन्होंने मऊ जिले का सृजन कराया है।
हम्म। हाँ, मऊ जिले इनको विकास पुरुष कहा जाता है, विकास पुरुष कहा जाता है।
मऊ विकास पुरुष इसीलिए है कि वो अगल बगल के किसी भी ज़िले में किसी भी तरीके का, जैसे बिजली विभाग से उन के वो मंत्री थे, उन्होंने सारनाथ, गाजीपुर, बलिया में, गोरखपुर, देवरिया, सारे जगह ये सब स्टेशन और जो भी बिजली के वो थे लगाए।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
फिर टेलीफोन विभाग में भी इनकी पकड़ अच्छी थी।
हम्म।
इन्होंने टेलीफोन के बत्तीस ये जो एक्सचेंज हैं वो इन्होंने कायम कराया हर हर ज़िलों में।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब चाहे सड़क का काम हो, बिजली का काम हो, चाहे जो भी कार्य हो, उसको तल्लीनता से करते थे।
हम्म हम्म।
हाँ, ऐसा नहीं कि उसमें कोई खोट उनके दिमाग में नहीं रहता था कि इसका, और सरकार से पैसा स्वीकृत कराने के बाद ही काम शुरू कराते थे।
हम्म हम्म।
हाँ,
अच्छा, राजनीतिक जीवन में जैसे थे, गांव आना होता था तो क्या उनका स्वभाव किस तरह से था गांव के लोगों से मिल?
गांव के गांव के लोगों से घंटों घंटों जो पुराने लोग उनसे मिल जाते थे, उनको पुरानी यादें शेयर करते थे और उनसे पूरा अपना अपनी भी बातें कहते थे, उनकी बात सुनते थे।
जी। जी। जी।
बहुत लगाव था गांव के लोगों से।
हाँ हाँ।
जी।
अच्छा, पहले चुनाव प्रचार होता था, आजकल देखते हैं तमाम तामझाम है, तो उस तरह जैसे पहले का जो उनका चुनाव प्रचार था वो किस तरह से होता था? क्या साधारण तरीके से लोगों से?
पहले तो जब दूसरी पार्टी में थे, कांग्रेस के पहले, तो बहुत साधारण तरीके से, थोड़ा आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं थी, तो कभी एक जीप से, कभी दो जीप से, माने इस तरीके से चुनाव लड़े।
जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
जब वो राज्यसभा मेंबर हुए, जब भी चुनाव आया तो चुनाव में वो बड़ी दक्षता दिखाते थे और डोर टू डोर हर बिरादरी के लोगों के यहाँ जो भी अच्छे लोग थे, छोटे लोग, बड़े लोग, सबसे मिलना जुलना, और उनको ये नहीं लगता था कि हम बड़े हैं।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
नहीं नहीं।
अच्छा, राजनीतिक रूप से कहें कि राजनीतिक में उनका एक बड़ा कद है, यूपी की राजनीति की बात करें या देश की राजनीति की बात करें, आ, कैसा था उनका जैसे संगठन में, कांग्रेस में उनकी पकड़?
नहीं, कांग्रेस में तो उनकी बहुत ऊंची पकड़ इसलिए हो गई कि इंदिरा जी उनको बेटे की तरह से मानती थी, बहुगुणा जी उनको बेटे की तरह से मानते थे, तो दो ही स्तंभ थे राजनीति के बड़े लोग।
हम्म। हम्म हम्म। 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 हाँ हाँ।
तो अब इसके बाद कोई उसके नीचे के लोगों से उनका अपना संबंध अपने से लोग इनसे बनाते थे।
हाँ हाँ।
हाँ,
और और जैसे अब इस क्षेत्र से निकलकर इतने बड़े पद तक उन्होंने वो पहुँचे, और कैसे देखते हैं, कैसे क्षेत्र के लोग उन्हें याद करते हैं आज?
आज तो उनके बारे में जो वोट नहीं भी दिया वो भी एक बार याद करके और कसक
हाँ। जी।
अपने मन में लाता है कि हाय वो आदमी रहता तो हमारा और विकास हुआ होता।
हाँ। हाँ, कौन से ऐसे जैसे कोई ऐसा कुछ ड्रीम बताएं जो पूरा करना चाहते थे, अगर कुछ आपको याद हो कि वो चीज़ें रह गई, वो पूरा नहीं।
नहीं, कोई ऐसी चीज़ जिसको ड्रीम तो उनके पास था ही नहीं।
हाँ हाँ।
नहीं, जिसको उनको करना था उसको करके ही धरती पर ले आते थे।
अच्छा। हाँ। हाँ।
जैसे पास बिना पास कराए किसी काम को वो कहते भी नहीं थे किसी से।
हम्म।
हाँ, अपने मन से ही सब काम करते थे।
अ, और राजनीतिक में जैसे प्रतिद्वंदी को लेकर किस तरह से सोचते थे?
नहीं नहीं, प्रतिद्वंदी को प्रतिद्वंदी मानते ही नहीं थे।
हाँ हाँ।
नहीं नहीं, वो अपनी हम हम चलते रहेंगे, प्रतिद्वंदी आएगा तो ठीक है, जो होगा होगा, है ना।
हम्म हम्म।
प्रतिद्वंदी को कभी वो दुश्मन के तरह से नहीं देखे,
अच्छा, राजनीति में परिवारवाद की बात होती है, बहुत सारे लोग परिवारवाद का जिक्र करते हैं। Kalpnath Rai जी परिवारवाद को लेकर क्या सोचते थे?
कतई कोई नहीं, परिवारवाद उनके दिमाग में था ही नहीं।
हाँ, परिवार के।
हाँ, नहीं नहीं, कुछ नहीं, कभी उनके बारे में परिवारवाद नहीं था। वो कांग्रेस पार्टी के अंतिम क्षण तक सदस्य रहे और कांग्रेस पार्टी के प्रति उनकी वफादारी थी।
हम्म हम्म। ये हमारे साथ Kalpnath Rai के भाई रमाशंकर राय थे, जिन्होंने हमें उनसे जुड़े किस्से बताए। अगले वीडियो में हम किसी और राजनेता के बारे में आपको बताएंगे। अभी के लिए धन्यवाद।